आत्मा की खोज, अनंत शक्ति, आनंद और शांति, ईश्वरीय भक्ति के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल से। आपका अपना चैनल गुरु अशोक तिवारी, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।
श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं, इस भाग से पहले के एक भाग में हमने संत कबीरदास जी के नाम पर चर्चा की थी और हिंदी वर्णमाला के अनुसार उनके नाम का जब हमने मूलांक निकाला था तो संत कबीरदास जी के नाम का मूलांक चार आया था। आज हम संत तुलसीदास जी के नाम के ऊपर चर्चा करने जा रहे हैं। अब संत तुलसीदास जी के गुरु महाराज ने उनका नाम तुलसीदास क्यों रखा? बड़ी विचारणीय बात है, बड़ा ही राज है जो उनका नाम तुलसीदास रखा गया। पहले के संत लोग जब नाम रखते थे तो बड़े ही विचार के साथ में नाम रखते थे। ऐसा नहीं करते थे कि उठाया और कुछ भी नाम रख दिया, जैसे आजकल नाम रख देते हैं डब्बू, चिंटू, पिंटू इत्यादि। पहले के संत नाम रखने के पहले बड़ी अच्छी तरीके से विचार करते थे कि हम इसका क्या नाम रखें। जब संत तुलसीदास जी महाराज के गुरु ने इनका नाम रखा तो विचार के ही रखा होगा। चलिए आइए आज इसी के बारे में जानते हैं विस्तार के साथ में। तो इस बार भी हम पहले के भाग की तरह ही तुलसीदास के नाम का संधि विच्छेद करते हैं। तो शब्द रचना इस प्रकार से बनती है। कैसे? ता छोटा उ ला सा बड़ी ई दा बड़ा आ और सा। तो इस प्रकार से ये आठ स्वर और व्यंजन मिला करके नाम बना तुलसीदास।
अब इसमें जो पहला अक्षर है ता, वह हिंदी वर्णमाला के स्वर और व्यंजन दोनों के संयुक्त क्रम में उनतीसवें नंबर पे आता है। इसी प्रकार से छोटा ऊ पांचवें क्रम पर है और ला इकतालीसवें क्रम पर आता है। वहीं पर सा पैतालीसवें क्रम पर और बड़ी ई चौथे क्रम पर आती है। ऐसे ही दा इकतीसवें क्रम पर और बड़ा आ दूसरे क्रम पर और सा पैतालीसवें क्रम पर आता है। अब हमने इन सबको जोड़ दिया तो अंक आया एक सौ सत्तावन। आप भी जोड़ के देख लीजिए, एक सौ सत्तावन ही अंक आता है इनका पूरा जोड़। अब मूल अंक निकालने के लिए हमने एक सौ सत्तावन को आपस में जोड़ दिया तो अंक आया तेरह। बड़े ही गजब का संयोग है। संत कबीरदास जी महाराज के नाम के जो अंक निकले थे वह भी तेरह ही निकले थे और यहाँ पर तुलसीदास जी महाराज के नाम के जो अंक निकले ये भी तेरह निकले। अब क्योंकि हमें मूल अंक बनाना है तो एक और तीन को भी जोड़ दिया तो चार बना। तो ये संत तुलसीदास जी के नाम का जो मूल अंक चार आया है, इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? बहुत बड़ी शिक्षा मिलती है। ये तुलसीदास जी महाराज के नाम का जो मूल अंक आया है चार, इससे हमें बहुत बड़ी शिक्षा मिलती है। संत तुलसीदास जी महाराज ने अनेक ग्रंथ लिखे हैं भक्ति मार्ग के। उन सब में प्रसिद्ध ग्रंथ है श्री रामचरितमानस। अब यहाँ पर जो यह चार मूल अंक आया है, इससे हमें यह शिक्षा तो मिलती है कि संत तुलसीदास जी महाराज ने अनेक अनेक प्रकार के भक्ति मार्ग के जो ग्रंथ रचे हैं, उन ग्रंथों को पढ़ के हमें जो शिक्षा प्राप्त होती है, उससे हमें चारों पुरुषार्थ प्राप्त होते हैं। अब चारों पुरुषार्थ हम एक बार फिर बता देते हैं कि कौन कौन से चारों पुरुषार्थ हैं। कि पहला पुरुषार्थ अर्थ, दूसरा पुरुषार्थ धर्म, तीसरा पुरुषार्थ कामनाएं और चौथा पुरुषार्थ मोक्ष। यानी जो संत तुलसीदास जी महाराज के द्वारा दी गई शिक्षाओं को आत्मसात करते हैं, उन्हें अर्थ यानी धन की भी प्राप्ति होती है और जब धन होता है तो धर्म भी होता है। और जहाँ मनुष्य धर्म करते हैं तो ऐसे धर्मात्मा मनुष्यों की समस्त कामनाएं भी पूर्ण होती है। और जब वे धर्म करते हैं तो उस धर्म मार्ग का अवलंबन करके वे मोक्ष को भी प्राप्त कर लेते हैं। दूसरा अर्थ, ये जो चार मूलांक है, इसका एक दूसरा अर्थ भी है कि गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज द्वारा रचित जो महान ग्रंथ रामचरितमानस है, इसमें चारों वेदों का सार सम्मिलित किया गया है। तो, तो जिस मनुष्य ने भी रामचरितमानस को पढ़ के और उसके ज्ञान को आत्मसात कर लिया है, उस मनुष्य में भी उतना ही ज्ञान हो जाता है जितना ज्ञान चारों वेदों के पढ़ने के पश्चात मनुष्य को प्राप्त होता है। रामचरित्र मानस नाम के महान पवित्र ग्रंथ की जो आरती लिखी हुई है, उस आरती में भी एक जगह पर वर्णन आया है कि चारहु वेद पुराण अष्टदश, छयहु शास्त्र सब ग्रंथन को रस, मुनि जन धन संतन को सरवस, सारे अंश सम्मत सब ही की आरती श्री रामायण जी की। तो यहाँ पर हम और अन्य दूसरे विषयों की चर्चा न करके मात्र उस विषय की ही चर्चा कर रहे हैं जो चार अंक से संबंधित है। तो कहने का मूल भावार्थ यह है कि रामचरितमानस नाम का जो ग्रंथ है उसमें चारों वेदों का सार तुलसीदास जी ने निकाल के रख दिया है और जो भी मनुष्य इस रामचरितमानस का पाठ करता है उसे चारों वेदों का भी ज्ञान प्राप्त हो जाता है।
बंधुओं, आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी नए विषय के साथ में आपकी सेवा में उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।